तो my dear student, आज के इस वीडियो में बात करेंगे बीए थर्ड ईयर के, BA 5th semester के हिंदी के सेकेंड पेपर के most important topics and new syllabus के बारे में। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में स्टूडेंट की परीक्षा हिंदी की होने वाली है या फिर आने वाले दिनों में होंगी, ठीक है, जब भी हो, ठीक है, तो उनको क्या पढ़ के जाना है, कहाँ से प्रश्न आएँगे, क्या पूछा जाएगा जब आप पेपर देने जाएँगे, क्वेश्चन पेपर में किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएँगे, ये सब जानकारी आपको आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। क्योंकि जो syllabus है उसी से संबंधित क्वेश्चन, अ, छांट के तैयार किए जाते हैं। तो अगर आपको syllabus और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में जानकारी होगी तो आपको जब परीक्षा देने जाएँगे देने जाएँगे तो आपको जरा सा भी समस्या नहीं होगी, क्योंकि आपको मालूम होगा कि हमने तो syllabus पढ़ रखा हुआ है, क्वेश्चन आया तो थोड़ा बहुत आप लोग जिस भी प्रश्न का उत्तर मालूम नहीं मालूम होगा उसको भी आप बना के लिख लेंगे, ठीक है। और जिसका मालूम होगा तो उसका बेहतरीन तरीके से आप लिखते हैं, काफ़ी स्मार्ट स्टूडेंट है। तो चलिए मेन मुद्दे पे आते हैं, आपको प्रूफ के तौर पे दिखाते हैं और वीडियो को पूरा देखिएगा, मैं भरोसा दिला रहा हूँ, आप खुद ही बहुत में बोलेंगे कि सर हाँ वाह क्या आपने बताया, ठीक है। चलिए बीए थर्ड ईयर है, सेमेस्टर आपका फिफ्थ है, देख लीजिए सब्जेक्ट हिंदी है और प्रश्न पत्र सेकेंड है, यानी कि क्वेश्चन पेपर सेकेंड है, क्योंकि आपको फिफ्थ सेमेस्टर में हर सब्जेक्ट के दो पेपर देने होंगे। तो फर्स्ट पेपर का जो syllabus है वो मैं कवर करा रखा हूँ, वीडियो बना दिया है। ये सेकेंड, अ, हिंदी का सेकेंड पेपर का syllabus है, ठीक है, और जिसका नाम है हिंदी का राष्ट्रीय काव्य, ठीक है। तो जितने भी क्वेश्चन होंगे हिंदी के राष्ट्रीय काव्य से संबंधित होंगी। चलिए आते हैं, अ, चैप्टर की ओर, यूनिट की ओर और न्यू syllabus टॉपिक्स की ओर, ठीक है। जितने भी सब्जेक्ट हैं, हर एक सब्जेक्ट आठ यूनिट, आठ चैप्टर, आठ, अ, टॉपिक्स में डिवाइड है। आप चाहे यूनिट बोलिए, चाहे टॉपिक्स बोलिए, चाहे चैप्टर बोलिए, तीनों का मतलब एक ही होता है, ठीक है। तो ये आठ यूनिट में डिवाइड है, एक एक यूनिट करके समझते हैं। तो पहला यूनिट है, इसमें आपको कहाँ से क्वेश्चन आएँगे, क्या देखने को मिलेगा, ये जानकारी होगी, ठीक है। और मैं आपको ये भी बता दूँ कि syllabus और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वाली वीडियो देखने से आपके लाभ क्या है पता है? आपको पता चलेगा कि भाई हिंदी तो भाई फर्स्ट सेमेस्टर में भी आपने पढ़ी होगी, सेकंड में पढ़ी होगी, थर्ड में भी पढ़ी होगी, लेकिन हर सेमेस्टर में हिंदी से संबंधित अलग-अलग टॉपिक्स हैं, अलग-अलग क्वेश्चन है, अलग-अलग syllabus है। वही मैं आपको बताने का प्रयास कर रहा हूँ कि BA 5th semester Hindi में आपको क्या पढ़ना पड़ेगा। कबीरदास आएँगे, तुलसीदास आएँगे कि रहीमदास आएँगे, क्या आएँगे, तो ये जानकारी आपको मिल रही है बस। वरना syllabus तो आप लोग कह देंगे कि हाँ हमको भाई मालूम है, तो syllabus क्या है, जितने सेमेस्टर हैं सबका syllabus अलग-अलग है, ठीक है। तो वीर गाथा काल पहला पॉइंट है यहाँ पर कि वीर गाथा काल का राष्ट्रीय काव्य, मतलब वीर गाथा काल का जो सबसे पुराना नाम है वो आदिकाल है। आदिकाल को ही वीर गाथा काल कहा जाता है और इसी को वीरकाल भी कहा जाता है, ठीक है। आदिकाल के विभिन्न नाम हैं और उन विभिन्न नाम को रखने वाले अलग-अलग विद्वान हैं, ठीक है। उसके बारे में हम डिटेल में क्वेश्चन आंसर वाले सीरीज में कवर करेंगे। तो वीर गाथा काल को ध्यान रखेंगे, आदिकाल को भी कहा जाता है और वीर काल भी कहा जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो वीर गाथा काल का जो राष्ट्रीय काव्य है, मतलब कि नेशनल जो रचना है, ठीक है, इसके बारे में आपको लिखना। तो इसमें चंदर बरदाई, चंदर बरदाई जो है बहुत ही पॉपुलर कवि हैं हिंदी के, ठीक है, और ये इंटरनेशनल हैं, ठीक है। चंदर बरदाई की जो प्रमुख कृति है, बहुत बहुत पॉपुलर रचना है, बुक है, उसका नाम है पृथ्वीराज रासो। ये बहुत ही पॉपुलर हुई है, ये आपके बीए में ही नहीं एमए में भी पूछी जाती है, बीए में तो पूछी जाती है, एमए में भी पूछी जाती है।
अगर आप I S P C S की तैयारी कर रहे हैं या फिर अन्य किसी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर हिंदी सब्जेक्ट है तो उसमें क्वेश्चन आता ज़रूर है, क्योंकि ये इंटरनेशनल टाइप का क्वेश्चन है, ठीक है। मतलब कि चंदर बरदाई जी की जो रचना है पृथ्वीराज रासो, इस फील्ड का क्वेश्चन पूछा जाएगा आपके पेपर में, आएगा क्वेश्चन पक्का है। तो इसी के बारे में आपको लिखना है। और उसके बाद अ, अगला जो पॉइंट है वो जगनिक है। जगनिक भी बहुत ही प्रमुख विद्वान है, इन्होंने आल्हाखंड की रचना की है, तो आल्हाखंड से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बारे में पूरा डिटेल वहाँ पर पढ़ा, मतलब लिखा गया है, आप पढ़ सकते हैं। आल्हाखंड के अंतर्गत आपको नैनागढ़ की लड़ाई अथवा आल्हा का विवाह खंड, ये सब आपको पढ़ना होगा। यहाँ से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि आपको ध्यान रखना। जगनिक जो है, जगनिक जी की जो रचना है उसका नाम आल्हाखंड, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो फर्स्ट यूनिट में इन दोनों कवियों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे जिनको मैंने आपको बता रखा है। और अब बढ़ते हैं हम सेकेंड यूनिट पे। सेकेंड यूनिट में आपको भक्तिकाल एवं रीतिकाल से संबंधित क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, यानी कि भक्तिकाल एवं रीतिकाल का जो राष्ट्रीय काव्य है, जो राष्ट्रीय रचनाएं हैं और उन रचनाओं को लिखने वाले जो कवि हैं उनके बारे में लिखना है। ये सब भक्ति एवं रीतिकाल के कवि ध्यान से सुनेंगे। तो प्रमुख विद्वान और प्रमुख कवि गुरु गोविंद सिंह, इनकी रचना के बारे में यहाँ पर आपके सिलेबस में है, उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें कि देव शिवा वर मोहि इही, बाढ़ चले ते कुमकुम मानो, ठीक है, कुमकुम मानो यो सुनते बतियानती हैं कि। तो आपको सेकेंड यूनिट में गुरु गोविंद जी से जुड़े आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये आपके सिलेबस में है। ओके, चलिए अब बढ़ते हैं हम नेक्स्ट पॉइंट की ओर। नेक्स्ट पॉइंट जो कि भूषण जी हैं, जो कि ये भी प्रमुख विद्वान हैं और प्रमुख कवि हैं, लेखक हैं हिंदी के, जो कि ये ध्यान रखेंगे, ये प्रमुख कवि हैं और प्रमुख रचनाकार हैं भक्त एवं रीत काल के। तो इनकी जो रचना है उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि इंद्र, ठीक है, इंद्र जिम जम्ब पर बाने फर राने निज म्यानते मयूखे दारुण दहत हरना कुश विदा रिबे को। तो भूफड़ जी की जो रचना है उसमें ये बात कही गई है, इससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। उसके बाद थर्ड नंबर यूनिट में आपको भारतेंदु युग और द्विवेदी युग की जो राष्ट्रीय रचनाएं हैं, जो राष्ट्रीय रचनाएं यानी कि काव्य हैं और उनको लिखने वाले जो कवि हैं उनसे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। तो जिसमें आपको देखने को मिलेंगे भारतेंदु हरिश्चंद्र, जो कि आपने पढ़ा ही होगा। भारतेंदु हरिश्चंद्र का जी का पूरा का पूरा जीवन परिचय तैयार कर लीजिएगा और उनकी जो रचना है उससे संबंधित यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और सेम टू सेम ऐसे ही थर्ड यूनिट में आपको अयोध्या सिंह उपाध्याय हरि औध की जो रचना है कर्म वीर और जन्मभूमि से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इनका पूरा का पूरा जीवन भी परिचय तैयार कर लीजिएगा ताकि क्वेश्चन आए तो आप लोग उसका उत्तर दे सकें, ठीक है। मैथिली शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त भी हिंदी के बहुत ही प्रमुख कवि हैं और ये जो हैं वो भारतेंदु और द्विवेदी युगीन कवि हैं और इनकी जो रचना है आर्य और मातृभूमि, इनसे संबंधित क्वेश्चन आएंगे आपके बीए fifth semester के हिंदी के सेकेंड पेपर में, ठीक है। उसके बाद हम फोर्थ यूनिट में आ गए। फोर्थ यूनिट में आपको छायावाद युगीन राष्ट्र काव्य, यानी कि छायावाद युग के राष्ट्रीय, यानी कि जो राष्ट्रीय रचनाएं हैं, काव्य हैं, उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। छायावाद के कवि, ठीक है, और प्लस उन्होंने जो रचनाएं रखी उससे संबंधित आएंगे। तो छायावाद के प्रमुख कवि जैसे कि जयशंकर प्रसाद जी हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं, माखनलाल चतुर्वेदी जी हैं, सुभाष सुभद्रा कुमारी चौहान। ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि छायावाद युग के प्रमुख कवियों के नाम लिखिए, तो वहाँ पर लिख देंगे जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, माखनलाल चतुर्वेदी, सुभद्रा कुमारी चौहान, ठीक है। तो इसमें से जयशंकर प्रसाद जी की जो रचना है, ठीक है, उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। प्लस सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की बहुत सारी रचना है, लेकिन जो आपके फ्लेवर्स में है उससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसकी भारती वंदना है, तो इससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। और माखनलाल चतुर्वेदी की जो पुष्प की अभिलाषा प्लस जवानी जो रचना है, इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हालांकि तो माखनलाल चतुर्वेदी की और भी रचनाएं हैं, लेकिन जो आपके फ्लेवर्स में है, जो आपके पाठ में है, उससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। इस बात को ध्यान रखें, जिसमें अभिलाषा, पुष्प की अभिलाषा और जवानी शामिल है। अगला जो पॉइंट है वो है सुभद्रा कुमारी चौहान। सुभद्रा कुमारी चौहान भी छायावादी बहुत प्रमुख कवियत्री हैं और इन्होंने वीरों का कैसा हो बसंत ये रचना रखी है, और झांसी की रानी जो कि बहुत ही पॉपुलर हुई है, और इससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। इनकी दो रचनाएं हैं, इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे क्योंकि आपके सिलेबस में, ठीक है। अब यूनिट नंबर हम फिफ्थ में आ जाएंगे। यूनिट नंबर फिफ्थ में आपको क्वेश्चन जो देखने को मिलेंगे वो छायावादोत्तर राष्ट्रीय काव्य से जुड़े पूछे जाएंगे। छायावादोत्तर जो युग है, तो छायावादोत्तर युग के प्रमुख कवि हैं बालकृष्ण शर्मा नवीन जी, और दूसरे हैं रामधारी सिंह दिनकर, और तीसरे हैं श्यामलाल गुप्त जी। तो इन्होंने जो रचनाएं रची हैं, ठीक है, उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेकिन इस बात को और ध्यान रखना कि आपके जो लेसन में है, जो आप फिफ्थ सेमेस्टर के सिलेबस में, उनसे संबंधित आएंगे। हालांकि इन कवियों की बहुत सारी रचनाएं हैं, लेकिन जो आपके सिलेबस में उनसे संबंधित क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। जैसे कि रामधारी सिंह दिनकर हैं, इनकी जो रचना है शहीद स्तवन, इन पर संबंधित क्वेश्चन आएंगे, जिसमें कि कलाम आज उनकी जय बोल, ठीक है, और हिमालय एक रचना है, इससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। उसी तरह श्यामलाल गुप्त जी की जो रचना है झंडा गीत, विजय विश्व तिरंगा प्यारा, जो कि बहुत ही पॉपुलर हुआ, आप सभी जानते हैं, ठीक है। लेकिन ये इनकी रचना है, ठीक है, ना कि इनके द्वारा लिखा गया है, इनकी रचना है, रचना में लिखा, मतलब कि इन्होंने एक पुस्तक के रूप में लिखा है, ठीक है। तो इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ओके। उसके बाद आपको अगले यूनिट में, यानी कि जो आपका यूनिट नंबर सिक्स है, इसमें समकालीन राष्ट्रीय काव्य प्रथम चरण, यानी कि कुछ सिमिलर जो कवि हैं समकालीन, ठीक है, और राष्ट्रीय काव्य के, यानी कि जो राष्ट्रीय यानी कि देश की जो रचनाएं रखी हैं उसमें प्रथम चरण में कौन कौन से कवि आते हैं और उन्होंने क्या क्या रचनाएं रची हैं। तो जैसे कि श्याम नारायण पांडे जी, तो श्याम नारायण पांडे जी ने चेतक की वीरता लिखा है, प्लस राणा प्रताप की तलवार लिखा। हालांकि बहुत सारी रचनाएं लिखी, लेकिन आपके सिलेबस में जहां से प्रश्न आएंगे वो इन्हीं दोनों रचनाओं से आएंगे। उसके बाद द्वारिका प्रसाद महेश्वरी, उठो धरा के अमर सपूतो वीर तुम बढ़े चलो, ये दो प्रमुख रचनाएं हैं जिससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके BA 5th semester के सेकेंड पेपर में हिंदी के, ठीक है। उसके बाद अगला, अगला जो कवि है उसका नाम गोपाल प्रसाद व्यास, ठीक है। तो इनकी जो रचना है खूनी हस्ताक्षर, शहीदों में तुम नाम लिखा ले रे, तो इन रचनाओं से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ओके।
उसके बाद अगला जो आपको यूनिट देखने को मिलेगा जिसमें समकालीन राष्ट्रीय काव्य के द्वितीय चरण के जो कवि हैं उनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो जिसमें से आ जाएंगे समकालीन राष्ट्रीय काव्य के द्वितीय चरण में सोहन लाल द्विवेदी जी आ जाएंगे। तो सोहन लाल द्विवेदी जी की जो रचना है जिसका नाम है मातृभूमि तुम्हें नमन, तो इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इस बात को ध्यान रखना। ये आपके syllabus में सोहन लाल द्विवेदी जी, ध्यान से सुन लीजिए, बाद में शायद आपको कोई ऐसा बताएगा नहीं, मेरे अकॉर्डिंग जानकारी मिलेगी लेकिन ऐसी नहीं मिलेगी आपको शायद, क्योंकि आपका अपना ही चैनल success2u है जो कि आपको सही और सटीक और समय रहते जानकारी देता है, जो कि पिछले वर्षों से लगातार सफलता का प्रतीक है। हमारा उद्देश्य यही रहता है कि आपको किसी ना किसी तरह अच्छी जानकारी दी जाए और ऐसी जानकारी दी जाए जो एग्जाम में पिछले वर्ष में पूछी गई है और इस बार भी आने की संभावना हो, ठीक है, ताकि आप अच्छे खासे नंबर लेकर आए एग्जाम में। ओके, चलिए अगला जो पॉइंट है वो अटल बिहारी वाजपेयी जी हैं, इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिनकी रचना है कदम मिलाकर चलना होगा, उनकी यादें, उनकी याद करें, ठीक है। तो ये जो इनकी रचना है इनसे संबंधित क्वेश्चन आपके syllabus में है, मतलब कि आपके जो लेसन है जिनकी रचना है वो है, तो इससे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और पिछले, ठीक है, राष्ट्रीय यानी एक मिनट, हाँ मैं आपको बता दे रहा हूँ कि अगले जो प्रमुख कवि हैं, लेखक हैं, जिनका नाम है डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक। और डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक के बारे में तो आप लोग उनको देखा भी होगा, जानते भी होंगे शायद। डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जो हैं अभी जो इस समय केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं, इससे पहले कि जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री जब कोविड के समय में जो केंद्रीय शिक्षा मंत्री थे वो डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ही जी थे। इन्होंने मातृ वंदना और हम भारतीयवासी हैं ये रचना रखी है, लिखी हैं, तो इनसे संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और जो लास्ट यूनिट है यानी कि एट नंबर यूनिट है, उसमें आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे हिंदी फिल्मी गीतों में राष्ट्रीय काव्य से संबंधित। हालांकि ये जो यूनिट है इससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे, लेकिन एक ही दो तीन आएंगे, ज़्यादा नहीं आएंगे। तो जिसमें से कवि प्रदीप, कवि प्रदीप आज हिमालय की चोटी से फिर हमने ललकारा है, ठीक है, ये रचना है कवि प्रदीप की, ये मेरे वतन के लोगों जरा आंख में भर लो पानी। इसी तरह आपको कवि प्रदीप के जितने भी यहाँ पर रचनाएं हैं उनके बारे में पढ़ लेना है। प्लस साहिर लुधिया, ठीक है, लुधियानवी, इनसे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। नीरज से जुड़े क्वेश्चन आएंगे, राजेंद्र कृष्ण से जुड़े आएंगे, गुलशन बावरा से जुड़ा आएगा, इन, ठीक है, इंदीवर से जुड़ा आएगा, प्रसून जोशी से जुड़ा आएगा, इनसे संबंधित क्वेश्चन आएंगे, एक आधा आएंगे, ठीक है, और ना मात्र के लिए आएंगे, ठीक है, मतलब कि आ भी सकता है नहीं भी आ सकता। लेकिन जो ऊपर के सात यूनिट है इनसे संबंधित क्वेश्चन तो आपको पक्का देखने को मिलेंगे। आएंगे आठ यूनिट से भी, लेकिन एक आधा क्वेश्चन दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे बस। तो ये रहा पूरा का पूरा Hindi BA fifth semester Hindi second paper का पूरा पूरा syllabus और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। यही सारे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बाकी आने वाले दिनों में हमारी क्वेश्चन आंसर की क्लास चलेगी, फिर महासंग्राम वीडियो आएंगी, फिर महासंग्राम वीडियो रिवीजन क्लास आएंगे। इसी तरह पूरी आपकी रिवीजन हम कराएंगे और एग्जाम की तैयारी कराएंगे। तो इसलिए आपका अपना ही चैनल success2u सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि आपको सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। बाकी मिलते हैं एक और नई वीडियो में। जय हिंद।